तो हे गाइज, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं Realme C2 के अंदर अपने आप ऑटोमेटिकली स्क्रीन वॉलपेपर कैसे लगा सकते हो। तो यहाँ पे बिल्कुल सही तरीका मैं बताऊंगा कि आप कैसे ऑन कर सकते हो और ऑटोमेटिक स्क्रीन वॉलपेपर बदलता रहेगा और ऑटोमेटिक यहाँ पे स्क्रीन बदल बदल के यहाँ पे वॉलपेपर अपने आप सेट होता जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपका स्मार्टफोन होने वाला है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि हम आपको अभी जैसा कि हम अपने स्क्रीन को ऑफ करते हैं, ऑन करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये वॉलपेपर आ चुका है। ठीक है, मैं फिर से इसको यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। ऑन करने के बाद यहाँ से फिर से मैं स्क्रीन को यहाँ पे ऑफ करता हूँ। ठीक है, और फिर से मैं इसको ऑन करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो कि वॉलपेपर बिल्कुल चेंज हो चुका है। ठीक है, तो ऐसे करके आप बिल्कुल आसानी से चेंज कर सकते हो। यहाँ पे फिर से मैं स्क्रीन को ऑफ करूँगा और फिर से ऑफ करूँगा तो यहाँ जैसा कि देख सकते हो आपके सामने सारी चीज़ें हम दिखा रहे हैं। तो ऑटोमेटिकली ये चेंज होता जा रहा है। तो आप अगर इस तरह से सेट करना चाहते हैं तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को हम कर लेते हैं शुरू। बट दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो एक लाइक कर दीजिएगा। यहाँ से लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि हमारी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एक छोटा सा काम करना है, कमेंट बॉक्स में जाना है, यहाँ पे एक प्यारा सा कमेंट कर देना है आप अपने हिसाब से। ठीक है, तो आज का ये सेटिंग काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एक सेटिंग के ऑप्शन पर जाना है। तो चलिए हम बता देते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना सेटिंग ऑप्शन ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपको एक सेटिंग के अंदर जाना है। तो यहाँ पे सेटिंग के अंदर जाने के लिए आपको सिंपली करना क्या है कि यहाँ से एक ऑप्शन मिलेगा होम स्क्रीन लॉक, यहाँ पे लिखा होगा home screen lock screen mag magazine. ठीक है, तो यहाँ पे मैगजीन पे क्लिक करना है आपको, लॉक स्क्रीन मैगजीन पे। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक नीचे का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, यहाँ पे दिख रहा होगा लॉक स्क्रीन मैगजीन। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आप चाहें तो आप सिंगल वॉलपेपर या थीम लगाना चाहते हो तो यहाँ से लगा सकते हो, बट आपको बताने वाला है कि ऑटोमेटिकली यानी कि अपने आप चेंज होता रहता है वॉलपेपर स्क्रीन पे, वो कैसे लगाएंगे। तो यहाँ पे लॉक स्क्रीन मैगजीन लिखा होगा, यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा लॉक स्क्रीन मैगजीन। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑफ होगा। यहाँ पे चलिए हम यहाँ पे ऑफ करके आपको दिखा देते हैं। जैसे कि ये ऑप्शन ऑफ हो गया। ठीक है, ऑफ होकर हो गया है। यहाँ से मैं स्क्रीन को ऑफ करता हूँ, हम यहाँ पे ऑन करते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यही वॉलपेपर है जो कि यहाँ पे अब बदलेगा नहीं, यहीं क्या यहीं रह जाएगा। तो फिर से मैं ऑफ करता हूँ, से ऑन करता हूँ, तो यहाँ से देख सकते हो फिर वहीं के वहीं है, ये बदलता नहीं है। ठीक है, तो आपको बदलने के लिए सिंपली आपको क्या करना है कि इस वाले ऑप्शन को आपको सिंपली क्लिक कर देना है। चलिए हम यहाँ से इसको ऑन कर देते हैं। तो यहाँ से मैंने इसको ऑन कर दिया। ऑन करने के बाद यहाँ से होगा क्या कि इस ऑप्शन को भी ऑन कर लीजिएगा, अपडेटिंग यूजिंग डाटा का। इससे होगा क्या कि ऑटोमेटिकली आपके वॉलपेपर डाउनलोड हो जाएगा और तरह तरह का वॉलपेपर, सुंदर सुंदर वॉलपेपर आपके स्क्रीन पे आता रहता है, ये ज़्यादा डाटा खर्च नहीं करता है, ठीक है। तो यहाँ से मैंने उस वाले ऑप्शन को ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद फिर से हम दिखा देते हैं आपको, मैंने अपने से ऑन किया, यहाँ पे देख सकते हैं कि वॉलपेपर आ चुका है। फिर से मैं आपके सामने ऑफ करता हूँ, ऑन करता हूँ, तो यहाँ पे देख सकते हो कि दूसरा वॉलपेपर आ गया ऑटोमेटिकली। तो इस तरह से आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट दिखने वाला है, तो आप ये सेटिंग को ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अपने आप ये वॉलपेपर ऑटोमेटिकली चेंज होता जा रहा है। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं नए एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।